नमस्कार दोस्तो बरसाद की सीजन में अपनी हरी भरी टेरिस का एक उफसरत नजारा आप लोग को दिखा रही हूँ आपको अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अंत तक देखें कीचन वेस्ट से कमपोस्ट बनाकर मैंने अपनी ये पौंधे ग्रो किये हैं तो मेरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है बरसाद की सीजन में एक छोटा सा नजारा आपनी टेरिस का आपको दिखा रही हूँ नीबू में फ्रूटिंग हो रही है और टेरिस का नजारा दिखाना आज इसलिए भी जरूरी था कि बहुत सारे मेरे दोस्त कह रहे हैं कि मैडम आप हर बार हार्वेस्टिंग दिखाती हैं कैसे छोटे छोटे पौंधे आपको वहां उकते हैं और किन चीजों में आपने इन पौंधों को ग्रो किया है यह आप कभी नहीं दिखाती है परसे मैंने हर एक चीज को इस्थिमाल किया है कुछ पेंट की बाल्टियां कुछ टूटे फे डस्पीन, कुछ टब यहां तक की ग्रोबैक, पॉलेथिन, कुछ नहीं है तो सिमंट का कट्टा ही सही हर चीज में मैंने प्लांट उगाए हैं एक यह पौंधा मैंने लगा रखा बैगन का तो उसके लिए मुझे कोई अच्छी सूटेबल जगर नहीं मिडी तो मेरे पास एक सिमंट का कट्टा था उसमें मैंने इसको लगा दिया है सिमंट के कट्टे में बहुत अच्छी इसने ग्रोध पाई है इधर कुछ प्लांटर्स में मैंने मेरे पास पड़े वे थे जिनमें मैं अभी तक फूल हूल कई बार बोती थी उसमें इस बार मैंने सब मैं भिंडी के पौंधे लगा दी हैं और इतने अच्छे तंदृस्त भिंडी के पौंधे हो रहे हैं जितनी पत्या निकल रही है उतने इसमें फ्रूटिंग भी हो ली है इसमें कुछ वर्मी कंपोस्ट और गाई की गुबर की खाद डालना बहुत जरूरी है क्योंकि तभी अच्छी फसल पैदावार तभी हो सकती है जब उसमें आप अच्छी खाद देंगे और ये मेरे छोटे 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 जो दूद के कंटेनर हैं इनमें ये चौलाई लगाई है और एक चौलाई का पेड़ तो देखे मैंने ये बीच के रख जा और इतने बड़िया इसमें बीच बने हुए किसी भी छोटी बड़ी चीज के लिए मुझे दौर लगा के दुकान नहीं जाना पड़ता क्योंकि कड़ी पत्ता, धनिया, पुदीना, हरी मेर्च और ये सब चीज़ें ही मेरे घर में हो जाती है दूसरे बड़े बैग में ये टेंकी टूट गई थी जो उसमें मैंने हल्दी बोई है हल्दी बहुत जादा नहीं भी होती है तो कम से कम दूद में डालके पीने के लाएक हल्दी तो मेरे हर साल हो जाती है एक दो किलो कच्ची हल्दी निकलती है जिसका कम से कम पाउ भर से या अधा किलो करीब उसका पाउडर बन जाता है दो तीन कंटेनर्स में मैंने पुदीना लगाया है अगर पुदीना जादा हो जाता है जरूरत से जादा तो सुखा देती हूँ और एक एस टवरी का प्लांट मैंने इस बार लगाया है हर कॉर्नर में कहीं ने कहीं भिंडी के पेड़ या कुछ न कुछ हर्याली जरूर आपको मेरे घर में देखने को मिलेगी यह देखे बैगन के पेड़ अभी इतने छोटे हैं फिर मैं सीधे हर्वेस्टिंग पर आपको इनको दिखाऊंगी कि किस तरह से अभी तो बहुत वीक हैं बहुत जादा इनको खात की जरूरत हो रही है पानी भी बहुत बरस रहा है और कुछ मिर्च जो मैंने तोड़ दी तो स्टेंड के उपर यह जो है सो फ्लावर सो प्लांट वगरों लगे हैं बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं यह मेरी सेकेंड फ्लूर की छत है जिसमें सारे सो प्लांटी है अधिकतर वेजिटेबल वाले प्लांट सब मैंने उपर रखे हुए हैं तो यह मेरी खुबसूरत छतका न जा रहा है फिर किसी अगली वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार